नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Hindi Knowledge show में। तो दोस्तों, रशिया से अभी-अभी एक बहुत बड़ी और बहुत ही गंभीर खबर निकलकर सामने आई है और इस खबर से भारत को नुकसान होगा। जी हाँ, लेकिन मैं आपको पहले ही एक बात क्लियर कर दूं कि ये खबर पश्चिमी देशों की मीडिया ने नहीं छापी है, ना ही अमरीकी मीडिया ने छापी है। इस खबर को खुद रूस की सरकारी मीडिया तास ने छापा है, यानी कि ये बिल्कुल कंफर्म खबर है। आप ऐसा मत सोच लेना कि ये खबर पश्चिमी देशों द्वारा फैलाई गई है। मैं आपको पूरे प्रूफ भी दिखाऊंगा। तो क्या है खबर? खबर ये निकलकर सामने आई है अभी-अभी कि रशिया में एक बहुत ही बड़े और बहुत ही प्रोमिनेंट साइंटिस्ट को गिरफ्तार किया गया है। जी हाँ, और ये व्यक्ति कोई छोटा मोटा साइंटिस्ट नहीं था जो एक लैब में बैठकर रिसर्च करता था। जी नहीं, ये क्वांटम ऑप्टिक्स का हेड था। अब क्वांटम ऑप्टिक्स क्या है, अगर मैं इसे एक्सप्लेन करूंगा तो बहुत ही ज़्यादा बड़ा समय लग जाएगा। बस इतना समझ लीजिए कि क्वांटम ऑप्टिक्स एक शाखा है एटॉमिक, मॉलिक्यूलर और ऑप्टिकल फिजिक्स की। अगर आप अब भी नहीं समझे तो बस इतना समझ लीजिए कि ये बहुत ही एडवांस किस्म की परमाणु यानी कि न्यूक्लियर टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ मामला है। और आपको बता दूं कि जिस व्यक्ति को गिरफ्तार किया गया है ये साइबेरियन इलाके में रहता था और ये भी बताया गया है कि ये व्यक्ति कैंसर की लास्ट स्टेज से जूझ रहा था और इसीलिए इस व्यक्ति ने अपने परिवार के लिए और अपनी इलाज के लिए पैसा जुटाने के इरादे से एक विदेशी ताकत के साथ मिलकर रूसी टेक्नोलॉजी को कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया और हो सकता है कि इसने रूस की इस क्वांटम ऑप्टिक्स टेक्नोलॉजी को ट्रांसफर भी कर दिया है। अब आप कहेंगे कौन सा देश है, तो मैं आपको हिंट देता हूं कि इसी देश ने फरवरी 2021 में एक और रूसी साइंटिस्ट के जरिए हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी को चुराने की कोशिश करी थी, उसे भी गिरफ्तार किया गया था। अगर आप इस चैनल को लंबे समय से फॉलो करते हैं तो आप जानते हैं, अगर आप नहीं जानते तो बता दूं, इस देश का नाम है चीन। जी हाँ, चीन लगातार रूसी वैज्ञानिकों को यहाँ पर जाल में फंसाकर रूस की टेक्नोलॉजी लगातार चुरा रहा है। पिछले साल हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी से जुड़ा हुआ मामला था, जिसमें हाइपरसोनिक टेक्नोलॉजी का जो हेड था वो सीधा-सीधा चीन के पाले में चला गया था। और अब क्वांटम ऑप्टिक्स जो परमाणु से जुड़ी हुई बहुत महत्वपूर्ण टेक्नोलॉजी है, उसका एक हेड यहाँ पर चीन के पाले में जाता हुआ पकड़ा गया है। वहीं रूस के लिए मुसीबत यह है कि उसके देश में आर्थिक हालात खराब हैं। रूसी वैज्ञानिकों को बहुत ही कम तनख्वाह मिलती है, इसी वजह से वो रूस की बहुत इंपॉर्टेंट और हाई एंड टेक्नोलॉजी को विदेशी ताकतों को बेचने से नहीं कतरा रहे, क्योंकि उन्हें पैसों की जरूरत है। लेकिन अब आपका सवाल ये होगा कि रूसी टेक्नोलॉजी को तो यूरोपियन देश या अमेरिका भी बहुत मोटे पैसे देकर खरीद सकता है, तो फिर चीन को ही ये वैज्ञानिक क्यों बेच रहे हैं टेक्नोलॉजी? तो इसका कारण है, जितने भी रूस के वैज्ञानिक हैं इन सब पर बहुत ही सख्त निगाह रखी जा रही है पिछले दो ढाई साल से।
जिससे कि ये लोग जब भी पश्चिमी देशों के किसी एजेंट के संपर्क में आते हैं तो तुरंत पकड़े जाते हैं। लेकिन चीन के लोगों के साथ मिलना इनका बहुत आसान है। क्यों? क्योंकि पिछले तीन चार सालों में रूस और चीन का जो डिफेंस कोलैबोरेशन है, वो बहुत तेज़ी से बढ़ा है। इनके वैज्ञानिक लगातार चीन जाते हैं, चीन के वैज्ञानिक लगातार रूस आते रहते हैं। और इस लगातार मिलते जुलते रहने की वजह से ही रूस के लिए ये लगभग असंभव है कि वो अपने हर एक वैज्ञानिक पर बराबर नज़र रख सके। और यही आज की तारीख में रूस की कमज़ोर कड़ी बन चुकी है और इसी कमज़ोर कड़ी का फ़ायदा चीन उठाता है, रूसी वैज्ञानिकों के संपर्क में आता है, उन्हें पैसा देता है, उसके बदले हाई एंड टेक्नोलॉजी को यहाँ पर ले लेता है। और यही भारत के लिए सबसे ज़्यादा मुश्किल की बात है। क्यों? क्योंकि रूस के पास बहुत ही एडवांस किस्म की मिलिट्री टेक्नोलॉजी मौजूद है। और आप पिछले पाँच छः साल का रिकॉर्ड उठाकर देख लीजिए, हर साल एक बड़ा वैज्ञानिक रूस में अरेस्ट होता है टेक्नोलॉजी बेचते हुए। और इन टेक्नोलॉजी का इस्तेमाल करते हुए ही चीन अपने हाइपरसोनिक हथियार तैयार कर रहा है, अपने परमाणु हथियारों को और उन्नत बना रहा है। ऐसे में ये भारत के लिए एक घातक चीज़ साबित हो सकती है। वहीं भारत के लिए दूसरी मुसीबत यह है कि ये चोरी आगे भी रुकने का नाम नहीं लेगी, क्योंकि पिछले छः साल में रूस ने एक बार भी चीन के खिलाफ उंगली नहीं उठाई है, जबकि उसके पास खुद पुख्ता सबूत थे कि इसमें चीन का ही हाथ है। फिर चीन पर रूस उंगली क्यों नहीं उठाता? इसलिए नहीं उठा पाता क्योंकि आज की तारीख में रूस चीन पर अत्यधिक निर्भर है। वो चीन को नाराज़ नहीं करना चाहते। और इसीलिए जो ये वैज्ञानिकों की गिरफ्तारी हो रही है, वो रूस से ज़्यादा भारत के लिए बड़ा सरदर्द है, क्योंकि ये सारी चुराई हुई टेक्नोलॉजी भारत के खिलाफ ही अंत में इस्तेमाल होनी है। हालाँकि इस पर आपका क्या मानना है, कमेंट करके ज़रूर बताएगा। फ़िलहाल इस वीडियो में इतना ही। Thank you very much for watching video.